Hello everyone, very very good morning to you all. Welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं क्या हम लोग हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं one liner GK and current affairs. Okay, current affairs की स्टार्ट कर रहे हैं 2023 के एग्जाम्स के लिए। यहाँ पर हम देखेंगे one liner GK and current affairs. तो आइए देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वन लाइनर कंसेप्ट्स को उठाते हैं। सबसे पहला है कि फीफा 2022 कहाँ आयोजित किया गया। ओके, फीफा वर्ल्ड कप 2022 जो है किस देश में आयोजित किया गया था? तो इसका सही जवाब है कतर। और कतर की राजधानी जो है कैपिटल क्या है? दोहा। ओके, कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ चलते हैं। अगला कंसेप्ट है कि बाईसवें ट्वेंटी टूथ, ओके, बाईसवें विधि आयोग, जो बाईसवां विधि आयोग है उसका जो अध्यक्ष है उसे कनाया किसे बनाया गया? ओके, बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो करेक्ट आंसर है इसका ऋतुराज अवस्थी। क्या नाम है इसका? ऋतुराज अवस्थी। ओके, चलिए तो इसके आंसर है ऋतुराज अवस्थी। देन इसके बाद अगला क्वेश्चन आता है संगाई महोत्सव कहाँ है? ओके, संगाई महोत्सव, संगाई महोत्सव जो है ये कहाँ का महोत्सव है? तो करेक्ट आंसर इसका संगाई महोत्सव जो है ये है मणिपुर का। ठीक है, बहुत सारे लोगों ने इसका जवाब दिया है असम, बट असम नहीं है। ओके, संगाई महोत्सव जो है वो कहाँ का है? मणिपुर का है। ओके, और इसी बात पे एक कमेंट करिए, मणिपुर की राजधानी का नाम क्या है? मणिपुर की कैपिटल का नाम क्या है? ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, ट्रेड फेयर बोलते हैं, forty one forty one international international trade fair ये कहाँ पर आयोजित होने जा रहा है? ट्रेड फेयर जो है ये कहाँ पर आयोजित होने जा रहा है? बिल्कुल सही जवाब है बहुत लोगों का, नई दिल्ली। ओके, करेक्ट आंसर है नई दिल्ली, यानी कि भारत में। और कौन सा मैदान ये भी बता दीजिए। नई दिल्ली का बहुत ही बड़ा मैदान है जिसका नाम है प्रगति मैदान। ओके, तो नई दिल्ली में कई मैदान हैं, राम है ना, रामलीला मैदान, प्रगति मैदान, तो इसमें से ये प्रगति मैदान में आयोजित होने जा रहा है। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करते हैं। अगला क्या है भाई? अगला वन लाइनर क्वेश्चन है कि एक सौ तीन तीस तीनवा, ओके, एक सौ तीनवा जो संविधान संशोधन है वो किस एक्ट से संबंधित है? एक सौ तीनवा संविधान संशोधन जिसको लेकर के बहुत हंगामा मचा हुआ था। ओके, एक सौ तीनवा संविधान संशोधन जो है वो आखिर किस चीज़ से संबंधित है, किस आ, किस कानून से संबंधित है? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। ओके, अनारक्षित पिछड़ा वर्ग जो है ई डब्ल्यू एस से संबंधित है। एक सौ तीनवा, इसको याद रखिएगा, ये बहुत चर्चित रहा है। एक सौ तीन का जहां भी जिक्र हो जाए तो E W S, okay, E W S, yes. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? <clears throat> अमूर फलकन फेस्टिवल, ठीक है ना, अमूर फलकन फेस्टिवल जो है वो कहाँ, जिसका सातवां संस्करण हालांकि अभी आयोजित हो रहा है, अभी मैंने संगाई महोत्सव भी बताया था। तो अमूर फलकन फेस्टिवल, ओके, कौन सा फेस्टिवल है? अमूर फलकन फेस्टिवल।
तो आपको बताना है कि जो अमूर फलकन फेस्टिवल है ये किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है। और इसका मैं बता दूं आपका, इसका सेवेंथ एडिशन अभी चल रहा है। तो आपको बताना है कि अमूर फलकन जो फेस्टिवल है ये किस राज्य में आयोजित किया जाएगा। ओके, तो बहुत सारे कमेंट में आ रहे हैं आंसर सही है, बिल्कुल इसका जो आंसर है मणिपुर, बिल्कुल सही है, बहुत लोगों ने बताया है। और मणिपुर, और वाकई में इसका सही आंसर मणिपुर भी है। और याद रखिएगा इसका ये सातवां संस्करण है। और थोड़ी सी नॉलेज दे दूं मैं, जो अमूर फलकन होता है, अमूर फलकन किसको कहा जाता है? अमूर फलकन जो बाज पक्षी होता है, ओके, ये बाज पक्षी को बोला जाता है। ओके, ये बाज पक्षी को बोला जाता है, ठीक है। तो ये <clears throat> बाज की वजह से मनाया जाता है इसको, उनकी संस्कृति में शायद कुछ होगा, ज़्यादा जानकारी मुझे नहीं है। तो अमूर फलकन महोत्सव कहाँ का है? मणिपुर का है, बाज की वजह से मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 2025 भाई साहब, 2025 कबड्डी विश्व कप कहाँ होने जा रहा है? अब 2025 का जो कबड्डी वर्ल्ड कप होने जा रहा है वो किस देश में होने जा रहा है? किस देश में होने जा रहा है? ओके, तो इस देश का नाम शायद ही बहुत कम लोगों ने सुना होगा, इसका नाम है West Midland, West Midland. Okay, तो वेस्ट मिड्सलैंड में ये होने जा रहा है। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन है कि कतर की राजधानी क्या है? अभी अभी मैंने आपको बता दिया कि कतर की जो राजधानी है उसका नाम क्या है? दोहा। कतर की राजधानी जो है वो क्या है? दोहा। और अगला सवाल ये है कि जो 2022 का फुटबॉल विश्व कप हुआ था उसका जो फाइनल हुआ था वो कहाँ हुआ था? फुटबॉल विश्व कप का फाइनल जो हुआ था कहाँ हुआ था? तो ये जो फुटबॉल विश्व कप का फाइनल हुआ था दोहा के लुसैन स्टेडियम में। कौन सा स्टेडियम? लुसैन स्टेडियम में ये हुआ था, दोहा के लुसैन स्टेडियम में हुआ था ये फाइनल। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। ओके, ये भी बता दें भाई जीता कौन था? यहाँ पर जो विजेता था वो थी अर्जेंटीना की टीम। कौन सी टीम थी? अर्जेंटीना की टीम थी। अर्जेंटीना ने किसको हराया था? अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराया था, यानी कि उप विजेता कौन सी टीम थी? फ्रांस की टीम थी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है एशियाई महाद्वीप यानी कि एशियन कॉन्टिनेंट शतरंज चैंपियन, एशियाई महाद्वीप की जो शतरंज चैंपियन है, ओके, कौन, पुरुष में कि महिला में? मैं महिला का नाम पूछ रहा हूं, बताइए। एशियाई महाद्वीप की महिला की शतरंज चैंपियन कौन है? ओके, <clears throat> तो एशियाई महाद्वीप की शतरंज चैंपियन का नाम याद रखिए, एक थी पीवी संधू, वो किसमें है? बैडमिंटन में। और शतरंज में आपको याद दिलाएगा, ट्रिक का काम करेगा, पीवी नथिंधा न, ओके, पीवी नधिंधा, ओके, पीवी नधिंधा। तो पीवी वर्ड याद आ जाएगा आपको पीवी संधू से, तो बट याद रखिएगा पीवी संधू तो खेलती हैं बैडमिंटन और पीवी नधिंधा जीत चुकी हैं, शतरंज चैंपियन है एशियाई कॉन्टिनेंट की शतरंज की। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है कि भाई इस वर्ष का मतलब उन्नीसवां जो आसियान सम्मेलन हुआ करता है, ओके, इस वर्ष का आसियान सम्मेलन, आसियान भारत शिखर सम्मेलन, ओके, आसियान भारत शिखर सम्मेलन, ओके, शिखर सम्मेलन कहाँ पर स्टार्ट हो रहा है? इस वर्ष का भारत का एशियान भारतीय शिखर सम्मेलन कहाँ पर स्टार्ट हुआ? कहाँ पर आपको बताना है कि आसियान भारत का शिखर सम्मेलन कहाँ पर स्टार्ट हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है कंबोडिया। ओके, कंबोडिया। देखिए ये कंबोडिया आप जानते होंगे, कंबोडिया एक देश है। ओके, कमेंट बॉक्स में इसकी राजधानी लिखें कि कंबोडिया की राजधानी क्या है, आपको सवाल मैं दे रहा हूँ। चलिए अगला सवाल इसी में है कि इसमें अध्यक्षता किसने करी है, इसमें भारत को किसने संबोधित किया है, है ना। भारतीय आसियान सम्मेलन में उन्नीसवां जो आसियान भारत शिखर सम्मेलन, ओके, शिखर शिखर वार्ता भी इसको बोलते हैं, ओके। तो उन्नीसवां आसियान भारतीय शिखर सम्मेलन में भारत को रिप्रेजेंट, भारत की तरफ से किस कौन गए थे, कौन किसने भारत की तरफ से रिप्रेजेंट किया है, संबोधित किया है? तो आप बहुत चर्चित नाम है इस समय, जगदीप धनखड़, जगदीप धनखड़ जी उपराष्ट्रपति जी हैं शायद इस समय, हाँ, तो इन्होंने संबोधित किया है। इसके पहले कहाँ थे ये? ये बंगाल के, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन आपको बताना है विश्व रेडियोग्राफी दिवस। आपको बताना है कि विश्व रेडियोग्राफी दिवस, ओके, विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? दिवस तो बहुत सारे हो गए हैं भाई, याद करने में बहुत मुश्किल होती है, इसलिए इनको ट्रिक बना करके याद करिए, कोशिश करिए। विश्व <coughs> रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया गया है? तो देखिए विश्व रेडियोग्राफी दिवस जो है मनाया जाता है। रेडियो का शेप कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये रेडियो में दो क्या होते हैं, दो वॉल्यूम हुआ करते हैं इस तरीके से। ओके, ये रेडियो में क्या होते हैं, दो वॉल्यूम हुआ करते हैं, तो इसको उल्टा कर देंगे तो क्या आ जाएगा, आठ। जी हाँ, तो इस तरीके से आठ ही इसके साउंड होते हैं, फर्स्ट लेफ्ट वाला राइट वाला। तो ये कब मनाया जाता है? ये है आठ नवंबर। ओके, आपको याद रखना है ये विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? ये आठ नवंबर को मनाया जाता है, वे आठ नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है ना। अगला सवाल करते हैं भाई साहब। अगला सवाल देखिए कहता है बैट्स एप्लीकेशन किसने लॉन्च करी है? Okay, bats application, bats application जो है किस विभाग ने लॉन्च करी है? तो बैट्स एप्लीकेशन लॉन्च करी है भाई साहब प्रसार भारती ने। ओके, जो आकाशवाणी चलती है ना, प्रसार भारती, ये आकाशवाणी का फलाना केंद्र है, तो प्रसार भारती ने लॉन्च करी है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि बोलो ऐप, ओके, बोलो ऐप, बोलो ऐप किसने लॉन्च करी है? बोलो ऐप भाई साहब, बोलो ऐप किसने लॉन्च करी है? बी फॉर बोलो। ओके, बोलो ऐप किसने लॉन्च करी है? देखिए देखिए दो ओ आ रहे हैं और दो ओ किसमें आते हैं? गूगल में भी आते हैं ना, तो गूगल ने लॉन्च करी है। याद करने की छोटी छोटी ऐसे मेमोरी चेन बनाइए, क्योंकि जब आपको क्वेश्चन दिखेगा तो आपको ये याद आएगा, आपको ये सब तो भूल जाएगा। आप जानते हो कि इतना सब कुछ दिमाग में कुछ नहीं रह पाता, बस ये छोटे छोटे से जो मेमोरी चेन्स होती हैं इन टाइप की रह पाती हैं। तो बोलो ऐप की शुरुआत किसने करी है भाई साहब? गूगल ने। डबल ओ जिंदाबाद, डबल ओ जिंदाबाद, बहुत बढ़िया।
ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रहवीं एशियाई एयर गन प्रतियोगिता, जो पंद्रहवीं एशियाई एयर गन प्रतियोगिता होने जा रही है दोस्तों, वो कहाँ होने जा रही है? पंद्रहवीं एशियाई एयर गन प्रतियोगिता कहाँ होने जा रही है? तो एशियाई एयर गन प्रतियोगिता दोस्तों होने जा रही है साउथ कोरिया में। कहाँ होने जा रही है? साउथ कोरिया में। तो पंद्रहवीं एशियाई एयरगन प्रतियोगिता जो होने जा रही है वो साउथ कोरिया में होने जा रही है। ठीक है, चलिए अगला सवाल की तरफ चलते हैं। पंद्रहवीं एशियाई एयरगन प्रतियोगिता हो गई है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सबसे कम वन कहाँ पर है? सबसे कम जो आ, सबसे कम जो फॉरेस्ट है वन, यानी कि फॉरेस्ट कहाँ पर है? तो सबसे कम वन जो है वो है हरियाणा में। कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि हरियाणा में अपने देश के कितने प्रतिशत वन हैं। और उसके बाद सबसे अगर मैं ज़्यादा वन की बात करूं, सबसे ज़्यादा वन, तो सबसे ज़्यादा वन कहाँ पर पाए जाते हैं? सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में। तो आपका काम है कमेंट बॉक्स में दो चीज़ें लिखना है कि सबसे कम वन कितने परसेंटेज हैं और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है तो वो कितने परसेंटेज हैं कुल वनों का। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन आपको मैं पूछ रहा हूं कि बिहारी पुरस्कार राशि जो होती है, जो बिहारी पुरस्कार है उसकी राशि कितनी है? ओके, बिहारी पुरस्कार की राशि कितनी हुआ करती है? ओके, तो बिहारी पुरस्कार की राशि कितनी है? दो लाख रुपए, दो लाख रुपए। कमेंट बॉक्स में आपको मैं दो क्वेश्चन दे रहा हूं, आपको बताना है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार की राशि कितनी है। ओके, आपको बताना है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार की राशि कितनी है और साथ ही साथ में अर्जुन पुरस्कार की राशि कितनी है। ओके, अर्जुन पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, तो दो प्रकार के पुरस्कार यहाँ मैंने आपको बता दिए हैं, एक द्रोणाचार्य पुरस्कार, एक दूसरा अर्जुन पुरस्कार। आपको बताना है कि दोनों पुरस्कारों की राशि कितनी है। कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप जवाब देंगे। चलिए अगला है, स्टेचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण कहाँ किया गया है? माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका अनावरण किया है। आपको बताना है statue of prosperity, statue of prosperity का अनावरण कहाँ किया गया है? प्रॉस्पेरिटी, ओके, प्रॉस्पेरिटी मतलब कि जानते हैं ना आप, संपन्नता। स्टेचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो मैं आपको बता दूं कि स्टेचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का जो अनावरण है वो सिलिकॉन वैली कह लीजिए या सिटी ऑफ गार्डन, ओके कह लीजिए, क्या है, बेंगलुरु, ओके बेंगलुरु, उद्यानों का शहर कह लो या सिलिकॉन वैली कहते हैं इसी को, इसी को सिलिकॉन वैली भी बोलते हैं, इसी को उद्यानों का शहर भी बोलते हैं। तो ये बेंगलुरु में इसका उद्घाटन हुआ है स्टेचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का, ठीक है ना। अगला चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बालोंग मेला कहाँ लगता है? भाई साहब कौन सा मेला? बालोंग मेला, ओके, तीन अक्षर का मेला बताइए कहाँ लगता है? तो बालोंग मेला जो है लगता है अरुणाचल प्रदेश में। ओके, अरुणाचल, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश। <clears throat> ओके, अरुणाचल प्रदेश में बालोंग मेला लगता है। इसके साथ चीन की सीमा लगी होती, इसको पहले क्या बोलते थे? इसको बोलते थे नेफा प्रदेश, ठीक है ना। इसको पहले नेफा प्रदेश बोलते थे। अरुणाचल प्रदेश के साथ आप में मेला लगेगा, क्या नाम है? बालोंग। ओके, तो इसको ऐसे याद करिए, बालोंग एक्चुअली जो डोंग डोंग करके टाइप के जो जगह हैं वो एक्चुअली वहीं पर हैं। आपने देखा होगा आ, कई जगह मुठभेड़ होती ना भारतीय सेना की चीन के साथ, कौन सी जगह है यार वो, हाँ डोंगला, नथुला है ना, पोंगोंग, पेंगोंग झील है ना, पेंगोंग तो हालांकि वहाँ लद्दाख में है, है ना। वो फिर भी मतलब कि थोड़ा थोड़ा सा लोंग लोंग डोंग बोंग जो होता है ना, ये अरुणाचल वाला साइन दिखाता है आपको, ये वहाँ ही के नाम है चाइनीज बॉर्डर के। तो ये जो है अरुणाचल प्रदेश जो है ये कहाँ पर है भाई साहब आपका जो है बालोंग मेला जो लगता है अरुणाचल प्रदेश में लगता है। और इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है ईटानगर। क्या राजधानी इसकी? ईटानगर। ओके, चलिए <clears throat> अगला देखते हैं। तो बालोंग मेला ईटानगर याद रखिएगा। बालोंग मेला क्या होता है? बालोंग मेला लगता है ईटानगर में, ठीक है ना। तो बालोंग मेला कहाँ लगता है? ईटानगर में। रिवाइज करते रहिए, रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नया पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवीजन होता है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं भाई, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस अभी आपने देखा था, रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? रेडियो दिवस जो है मनाया जाता है आठ नवंबर को। कब मनाया जाता है? आठ नवंबर को। अब इसके बाद आ चुका है राष्ट्रीय, मतलब ये हमारे देश के समर्पित है, है ना। और राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है भाई? आठ नवंबर के चार दिन बाद, यानी कि बारह नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय पक्षी दिवस। ओके, तो आठ से चार दिन बाद क्या होता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस। आपको पता होना चाहिए कि ये किनके स्मृति में मनाया जाता है। एक बहुत मशहूर पक्षी वैज्ञानिक थे जिनका नाम था, जिनको पक्षी मैन भी बोला जाता था, है ना, जिनको पक्षी विज्ञानी, पक्षी मैन, बर्ड मैन बोला जाता था। क्या नाम था इनका? बर्ड मैन, है ना, बर्ड मैन। बहुत पक्षियों के बारे में देखभाल, उनका प्यार, उनकी जानकारी रखते थे, तो इनको बोलते थे डॉक्टर सलीम अली। क्या नाम था इनको? डॉक्टर सलीम अली। तो डॉक्टर सलीम अली की के द्वारा के मतलब उनकी याद पे, उनके बर्थडे पे बारह नवंबर को उनका जन्मदिन हुआ था, उनकी याद पे ये मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम विकसित निजी रॉकेट, मतलब इंडिया का जो पहला खुद का विकसित जो है, मतलब पहला जो है इंडिया का वो कौन सा रॉकेट है? निजी रॉकेट, खुद का रॉकेट जो है, जो भारत ने कहीं से इंपोर्ट नहीं किया, किसी देश की मदद नहीं ली, उसका जो पहला विकसित निजी रॉकेट है उसका नाम क्या है भाई साहब? हम्म, उसका नाम है विक्रम। क्या नाम है? विक्रम सी, क्या सॉरी विक्रम एस। क्या नाम है? विक्रम एस। तो क्वेश्चन थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करिए, ट्रिक आप अपने तरीके से बनाइए। हर बार आप आ, मतलब ट्रिक के जैसे कि ज़रूरी नहीं कि मैं ही बना पाऊँ, आप लोग भी बना सकते हैं, सबका अपना अपना अलग जो होता है <clears throat> नॉलेज लेवल होता है, तो आप लोग खुद से ही बना सकते हैं विक्रम एस। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन भाई बहुत ही सिंपल है, निजी रॉकेट की बात तो हो गई, विक्रम एस जिंदाबाद। अब इसके बात करते हैं फूलों की घाटी कहाँ है। तो भाई साहब फूलों की घाटी जो है वो कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। और फलों की टोकरी किसे कहा जाता है? हिमाचल प्रदेश को। आपसे पूछे भाई फलों की टोकरी क्या है, तो फलों की जो टोकरी होती है वो हिमाचल प्रदेश हुआ करता है। फूलों की घाटी जो है उत्तराखंड है। उत्तराखंड से याद आया भाई साहब चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन कहाँ हुआ था? उत्तराखंड में हुआ था। ओके, तो चिपको आंदोलन हुआ था उत्तराखंड में, और कौन से जिले में हुआ था चिपको आंदोलन? जो है चमोली जिले, च-, चमोली गांव में हुआ था। हालांकि चमोली अब जिला बन चुका है। ओके, तो कहाँ हुआ था? अब है चमोली में हुआ था, है ना। उसके गांव का नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखें, जो एक्चुअली कौन से गांव के लोगों ने और किस जाति के लोगों ने चिपको आंदोलन किया था। पेड़ से चिपक गए थे, ये तो सबको पता होगा, पढ़ा होगा दसवीं क्लास में। चलिए अब बात करते हैं आईडीबीसी का मुख्यालय कहाँ पर है भारत में। आईडीबीसी भाई ये होता क्या है? आईडीबीसी का मतलब होता है भारतीय जैविक डेटा केंद्र। ओके, भारतीय जैविक डाटा केंद्र, ठीक है ना। तो भारतीय जैविक डेटा केंद्र, तो ये क्या होता है? ये भाई दिल्ली का पड़ोसी है, फरीदाबाद। ओके, तो फरीदाबाद में आईडीबीसी का मुख्यालय है। आईडीबीसी का जो मुख्यालय है दोस्तों वो फरीदाबाद में है। तो अभी के लिए बस बस दोस्तों इतना ही करवाऊंगा मैं। चलिए तो आज्ञा दीजिए, बहुत बहुत नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।